हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज हम साइंस Chapter 9 का टॉपिक जो है soil, वो करेंगे। soil बेसिकली वो मिट्टी है जो आपको लैंड के ऊपर दिखाई देती है। तो हमारा जो अर्थ है इसकी चार मुख्य लेयर्स होती हैं। सबसे ऊपर की लेयर को कहते हैं क्रस्ट, उसके बाद होता है मेंटल, उसके बाद होता है इन आउटर कोर, पहले आउटर कोर होगा, आउटर कोर, फिर इनर कोर। तो ये जो क्रस्ट है ये सबसे ऊपर वाली जो लेयर है, इसकी जो टॉप होगी लैंड के ऊपर, तो को क्रस्ट की टॉप लेयर जो लैंड के ऊपर आपको दिखाई देगी वो होती है soil. हम अक्सर जब ज़मीन पे चलते हैं तो हम soil पे चल रहे होते हैं। तो इस किसकी बनी होती है? इसमें सैंड होगी, ग्रेवल, बजरी या कंकड़ जिसे कहते हैं, क्ले होगी, ह्यूमस, वाटर। ह्यूमस क्या होता है ये थोड़ा समझने वाली बात है। रेत, कंकड़, बजरी तो आप समझते हैं। ह्यूमस है बेसिकली जो पत्ते वगैरह ज़मीन पे गिर के सड़ते रहते हैं, या जो कोई पशु प्राणी, कीड़े मकोड़े मरने के बाद सड़ते रहते हैं, तो वो जो रॉटिंग लीव्स हैं, डेड लिविंग थिंग्स होती हैं, उसको कहते हैं ह्यूमस। तो ये सब soil में मिलते हैं। तो soil हमारे लिए एक बड़ा ही उपयोगी नेचुरल रिसोर्स है। ये सबसे महत्वपूर्ण नेचुरल रिसोर्स है। क्यों? पहला कारण है कि जितने भी प्लांट्स हैं वो soil में सर्वाइव करते हैं, उनकी रूट soil में फिक्स रहती हैं, उसी की जगह वो, उसी के कारण एक जगह वो खड़े रहते हैं और उनको रूट्स को soil में से पानी मिलता है और न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो प्लांट ग्रो करते हैं soil के कारण। फिर हमारा एग्रीकल्चर, जो भी हम प्लांट लगाएंगे, चाहे वीट लगाएं, राइस लगाएं, शुगर केन लगाएं, या सब्जियां लगाएं, या फ्रूट्स लगाएं, या कॉटन बोएं, तो हमारा कॉटन, कपास, फूड प्रोडक्ट्स, फ्रूट, वेजिटेबल्स सब हमें मिलते हैं क्योंकि हम soil में प्लांट्स लगा पाते हैं। तो soil में प्लांट्स लगते हैं, इसलिए सारी वेजिटेशन है, और वेजिटेशन के ऊपर भी जो है लिविंग थिंग्स डिपेंड करती हैं। ये soil बनती कैसे है? soil बनती है, एक वर्ड होता है वेदरिंग।
वेदर मतलब होता है मौसम, तो वेदरिंग एक वर्ड होता है। वेदरिंग का मतलब क्या होता है? रॉक्स के ऊपर जब प्रभाव करता है, किसका प्रभाव पड़ता है? वाटर का या विंड का या वेदर का। वेदर मतलब गर्मी हो रही है, सर्दी हो रही है, तो उस सब के प्रभाव से हज़ारों लाखों सालों में जो बड़ी बड़ी रॉक्स टूट टूट के छोटे रॉक्स बनती हैं, फिर छोटे रॉक्स से वो कंकर बनते हैं, कंकर से वो soil बन जाते हैं। और जिस प्रकार की रॉक्स टूटेंगी उस प्रकार की soil वहाँ पर होगी। इसका मतलब है कि धरती में अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग प्रकार की soil होगी। सारी धरती पे एक प्रकार की soil नहीं है। हालाँकि soil के मुख्य अंश वही होते हैं, sand, gravel, clay, humus, water, लेकिन ये अलग-अलग प्रकार की soil होती है। उसके बारे में एक अलग वीडियो से हम में हम समझेंगे, ठीक है। तो soil की गहराई कितनी होती है? हमने कहा कि ये धरती की जो क्रस्ट है उसकी आउटर मोस्ट लेयर है, सबसे बाहरी लेयर है, तो हर लेयर की भी कोई मोटाई होगी या गहराई होगी। तो उसकी गहराई लगभग एक फुट से लेके एक फुट से लेके पाँच फुट तक हो सकती है, पाँच फीट तक हो सकती है, पच्चीस सेंटीमीटर लगभग से लेके एक सौ पचास सेंटीमीटर। तो कहीं आप खुदाई करेंगे तो बहुत गहरी जाएगी soil, कहीं पे कम गहरी होगी, कहीं पे बिल्कुल शैलो, शैलो का मतलब बिल्कुल उथली, थोड़ा सा खोदेंगे तो नीचे से रॉक्स आ जाएंगी। तो अलग-अलग जगह पे इसकी गहराई अलग होती है और इसकी भी एक्चुअली लेयर्स होती हैं। जो soil, जैसे पूरे धरती की चार मुख्य लेयर हैं, ऐसे ही जो soil, मान लीजिए आप कहीं पे डिच खोदें, गड्ढा खोद दें, तो आपको यहाँ पे अलग-अलग लेयर्स देखने को मिलेगी। वो गहराई उसकी अलग होगी। जैसे मैंने कहा कहीं पे हो सकता है एक फुट की गहराई हो, कहीं दो फुट हो, कहीं चार फुट हो, कहीं पाँच फुट हो, तो उसकी गहराई अलग होगी। लेकिन इन गहराई में अलग-अलग लेयर्स होती हैं। इसके बारे में मैं अलग वीडियो बना के आपको समझाऊंगा। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत सारी एनिमल लाइफ जो है वो soil में सर्वाइव करती है। आपने भी देखा होगा, जैसे अर्थवर्म्स हैं, ये कुछ कीड़े मकोड़े होते हैं, ये रोडेंट्स, चूहे वगैरह, स्नेक्स वगैरह, ये सब soil में बिल बना के रहते हैं। तो soil एक तरफ तो वेजिटेशन को सपोर्ट करती है और दूसरी तरफ कई लिविंग थिंग्स को ये रहने की जगह देती है, शेल्टर प्रोवाइड करती है।
तो अभी इस वीडियो में हम इतना ही समझेंगे, अगले वीडियो में जानेंगे कि जो soil की जो अलग-अलग लेयर्स क्या होती हैं। ठीक है, तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है इसे आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.